उत्तर प्रदेश में अपनी खोई हुई विरासत वापस पाने के लिए कांग्रेस ने संगठन में बदलाव किए हैं। उत्तर प्रदेश कांग्रेस में प्रदेश अध्यक्ष रहे बृजलाल खबरी समेत सभी प्रांतीय अध्यक्षों को उनके पदों से हटाने का काम कांग्रेस द्वारा किया गया। नए प्रदेश अध्यक्ष के रूप में अजय कुमार राय को नवनियुक्त प्रदेश अध्यक्ष बनाया गया। संगठन के इस फेरबदल से क्या कांग्रेस अपनी खोई हुई जमीन वापस ला पाएगी? ऐसे ही तमाम सवालों के साथ हमारे संवाददाता जितेंद्र सिंह ने यूपी सरकार ने उड्डयन मंत्री दिनेश प्रताप सिंह से खास बातचीत की।
यूपी में खोई हुई अपनी विरासत वापस पाने के लिए कांग्रेस लगातार प्रयास कर रही है और उत्तर प्रदेश कांग्रेस में एक बड़ा बदलाव हुआ है। ये बदलाव किस तरह का होगा, कितना इसका फर्क पड़ेगा, ऐसे तमाम सवाल पर हमारे साथ बातचीत करने के यूपी सरकार में उद्यान मंत्री दिनेश प्रताप सिंह हैं। सर, कांग्रेस एक बार फिर लोकसभा चुनाव से पहले अपने संगठन में बदलाव किया, प्रदेश अध्यक्ष से लेकर जो उनके प्रांतीय अध्यक्ष है सबको हटाने का काम किया, अजय राय की जिम्मेदारी मिली है, क्या कोई फर्क पड़ेगा?
मैं समझता हूं कि कांग्रेस पार्टी का मतलब गांधी परिवार है और गांधी परिवार ने ही देशवासियों की आशा, विश्वास, भरोसे को खो दिया है। ऐसे में अब गांधी परिवार स्वयं उत्तर प्रदेश में कहीं भी आ, अपने लोगों पर विश्वास नहीं कर रही है। बड़ा दुखद है कि थोड़े दिन पहले उन्होंने उत्तर प्रदेश में चार प्रदेश अध्यक्ष बनाए और चारों इतने दिन में ही अविश्वसनीय हो गए। तो ये जो अविश्वसनीयता का वातावरण कांग्रेस के भीतर है, मैं समझता हूं अब ये संभलने वाला नहीं है। चाहे जिसको प्रदेश अध्यक्ष बना दिया जाए, चाहे जिसको राष्ट्रीय अध्यक्ष बना दिया जाए, हम सब जानते हैं, पूरा भारत जानता है कि इस कांग्रेस पार्टी का अध्यक्ष वही गांधी खानदान है, वही नेहरू खानदान है, जिन लोगों को देशवासियों ने बुरी तरह से नकार दिया है। तो ये अप्रत्यक्ष जो प्रदेश अध्यक्ष बनते हैं, राष्ट्रीय अध्यक्ष बनते हैं, इनका कोई मतलब नहीं है।
आ, सर, अगला सवाल है कि अजय कुमार राय को प्रदेश यूपी प्रदेश अध्यक्ष कांग्रेस का बनाया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ ये चुनाव लड़े थे और साफ तौर पे कल उनका एक बयान आया कि गांधी परिवार अब लोकसभा चुनाव मैदान में दिखाई देगा। अमेठी से कहा है राहुल गांधी लड़ सकते हैं, बनारस से प्रियंका गांधी लड़ सकते हैं।
देखिए, आप इसको खुद समझ सकते हो, अगर कोई भी प्रदेश अध्यक्ष संगठन का बनता है तो वो अपनी बात कहता है कि मैं उत्तर प्रदेश में कांग्रेस को इस रूप में स्थापित करूंगा, संगठन को मजबूत करूंगा, आदि आदि, ऐसा कहते हैं। लेकिन उन्होंने गांधी परिवार का नाम लिया कि गांधी परिवार अमेठी से लड़ जाए, वहां से लड़ जाए, ऐसी मांग करके उन्होंने मीडिया में अपने को स्थापित करने का प्रयास किया है। इसमें न तो कोई सत्यता है, न तो उनके कहने से गांधी परिवार कहीं से लड़ेगा अथवा न उनके कहने से गांधी परिवार कहीं नहीं लड़ेगा। ये सब कोई जानता है कि उनकी ये क्षमता नहीं कि गांधी परिवार को कह दे कि तुम अमेठी से लड़ो तो गांधी परिवार वहां से लड़ने चला आएगा।
तो मैं समझता हूं जो उनका बयान है वो पूरी तरह सस्ती लोकप्रियता पाने का है, संगठन मजबूत करने का नहीं है। फिर संगठन मजबूत करना उनका इंटरनल मामला है, वो मजबूत करें या कमजोर करें वो जाने, लेकिन मैं जानता हूं ये बयान जिस पर आप हमारी प्रतिक्रिया ले रहे हैं ये पूर्णतया उनको केवल आ, सस्ती लोकप्रियता पाने का ही आ, एक फार्मूला हो सकता है, इसके अलावा कुछ नहीं।
कांग्रेस कह रही है कि स्मृति ईरानी जो है अमेठी से सांसद, उन्होंने कहा कि अब वो उनके कार्यकाल पूरा हो जाएगा, वो जनता, अमेठी की जनता उनको नकार चुकी है, राहुल गांधी तुम्हारा दोबारा जब चुनाव लड़ेंगे तो वो सांसद बनेंगे।
हम अमेठी रायबरेली को बहुत करीब से देखने वाले नागरिक हैं। हमने अमेठी रायबरेली को बड़े करीब से देखा है। अमेठी में स्मृति ईरानी जी और राहुल गांधी में जमीन आसमान।